मानहानि केस में मिली दो साल की सजा के मामले में आज राहुल गांधी Surat Court में अपील दायर करने वाले हैं। ग्यारह दिन बाद ये अपील दायर की जा रही है तो वहीं इसी फैसले के बाद राहुल गांधी की संसद रुकनियत भी रद्द कर दी गई थी और साथ ही उन्हें बंगाल खाली, बंगला खाली करने का नोटिस भी दिया गया था। जाहिर है कि ये मुद्दा राहुल गांधी और कांग्रेस के लिए सबसे बड़ा मुद्दा है, लिहाजा कांग्रेस और राहुल गांधी खुद इस मसले पर कोई चूक नहीं करना चाहते हैं। इसीलिए दलील दी जा रही है कि 11 दिनों तक Surat Court के फैसले का बारीकी से अध्ययन किया गया और आज अपील दायर की गई की जाएगी। तो वहीं हालांकि इस पूरे मामले को कांग्रेस ने बड़े इवेंट के तौर पर पेश किया है और देश भर में राहुल की हिमायत में मुजाहरा भी किया गया। तो राहुल गांधी सीएम अशोक गहलोत, भूपेश बघेल और सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ दिल्ली से रवाना हो चुके हैं सूरत के लिए और अब वो सूरत पहुंचकर इस मामले को लेकर खुद अर्जी दाखिल करेंगे। अब देखना यह होगा इस मामले को लेकर क्या कुछ चीजें सामने आती हैं। हालांकि दूसरी तरफ दिल्ली में इस मामले को लेकर जबरदस्त सियासत देखने को मिल रही है। कांग्रेस इस मामले को एक बड़े इवेंट के तौर पर दिखा रही है, तो वहीं मरकजी हुकूमत पर हमलावर नजर आ रहे हैं कांग्रेस के लीडरान, तो दूसरी तरफ मरकजी हुकूमत की जानिब से भी रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि ये बचकाना बात है। अब ग्यारह दिनों के बाद इस मामले को लेकर कांग्रेस जागती हुई नजर आ रही है। तो दूसरी तरफ कांग्रेस की जानिब से ये दलील दी जा रही है कि बारीकी से सारी चीजों का गौर खौज करने के बाद, केस स्टडी करने के बाद इस मामले को लेकर आज राहुल गांधी खुद अर्जी दाखिल करने के लिए सूरत के लिए रवाना हो चुके हैं। हालांकि ये भी कहा जा रहा था कि प्रियंका गांधी वाड्रा भी राहुल गांधी के साथ जाएंगे, लेकिन फिलहाल जो जानकारी मिल रही है तीन रियासतों के सीएम ही राहुल गांधी के साथ रवाना हुए हैं। अब ऐसे में प्रियंका गांधी पीछे से जाती हैं या नहीं, अभी इस पर नजर बनी हुई है। तो फिलहाल इस मामले को लेकर राहुल गांधी तो सूरत के लिए रवाना हो चुके हैं। अब देखना यह होगा कि कोर्ट की जानिब से क्या कुछ चीजें सामने आएंगी।